प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पार्ट आठ, मैं हूँ मदुमक्खी सभी ने मदुमक्खी देखे होगी, आप लोगों ने देखे, मदुमक्खी कैसी होती है, मदुमक्खी ऐसी होती है है ना प्यारी सी सुन्दर सी आगे पढ़ते हैं अब हम शुरू करते हैं पाट संभव और खुशी फूलों के बागीचे में पकड़न पकड़ाई खेल रहे थे तभी उन्हें फूलों पर मंडराती गुन गुनाती बधू मक्या दिखाई पड़ी वह कभी इस फूल के उपर जाती तो कभी उस फूल के उपर जाती दोनों हैरानी से एक दूसरे की ओर देखने लगे तभी उन्हें किसी के ठाके मार कर हसने की आवास सुनाई दी ठाका मारना अंडरलाइन कीजिए वेटा आप उसको रेखांकित कर सकते हैं अरे इधर उधर क्या देख रहे हो मैं तो आग के सामने हूँ संभव और खुशी ने देखा उनके सामने पंक फैलाए मदू मक्खी खड़ी है थी पंक फैलाए अंडरलाइन कीजिए मदू मक्खी भी अंडरलाइन कीजिए वह बड़े प्यार से बोली बच्चो जानते हो मैं कौन हूँ मैं हूँ शहद की मक्खी शहद आप लोग खाते हैं ना शहद की मक्खी हाँ हाँ वही शहद जिसे आप खूब मजे से खाते हैं संभव बात काटते हुए बोला पर तुम तो बहुत चोटी हो तुम शहद कैसे बना सकती हो मधु मक्खी हस कर बोली ठीक है चलो मैं अपने बारे में बताती हूँ हमारे शरीर पर चोटे चोटे बाल और चोटे चोटे पंक होते हैं यही पंक उड़ने में हमारी सहयता करते हैं क्या करते हैं चोटे चोटे पंक और चोटे चोटे बाल उनकी क्या सहयता करते हैं उनने में सहयता करते हैं हमारी भी आपकी तरह दो आखे होती है जो सिर के दोनों ओर होती है इनके सिर के दोनों ओर आखे होती है पर तिये एक आख में लगवग छे हजार लेंज होती है बंके छे हजार लेंज़ परंतु हमारी नाक और कान नहीं होते इनके नहीं होते, बलकि इसके इस्थान पर सिर के आगे जादूए एन्टीना, आपको पता है छत पे लगता है एन्टीना एंटीना होते हैं, जो सुने और सुनने में हमारी सायता करते हैं उसे ये सुन भी लेते हैं और सुन भी लेते हैं हम पैरो की सायता से सफाई, कटाई और किसी चीज को पकड़ कर रखने का कार्य करते हैं ये लोग क्या करते हैं पैरों की सायता से सपाई कटाई किसी भी चीज को पकड़ के रखने का कार्य करते हैं हम सब से हमारे सब से पीछे के दो पैरों में फूलों का एक पराग एकत्र करने के लिए एक थेली भी होती है यानि के थेले भी होते हैं कैसे थेले होते हैं पराग एकत्रित करने का इखटा करने का एकत्रित करना इखटा करना ये लोग पराग को इखटा कर लेते हैं किसमें उसके उस थेले में तो बेटा आज हम यहीं तक पढ़ेंगे अगला अगली वीडियो मैं फिर आपको शेयर करूंगी बाई